जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि जब हाओ शैन ने स्पिरिट फर्नेस को एब्जॉर्ब कर लिया था तो तब उसके मॉम डैड उसे छोड़कर जा चुके थे और उसके लिए उन्होंने नोट लिखा था, जिसमें काफ़ी कुछ लिखने के बाद वो कहते हैं कि जब तक बहुत ज़रूरी ना हो जाए, तुम्हें अपनी आइडेंटिटी छुपानी है और किसी को नहीं बताना कि तुम सन ऑफ़ लाइट हो। अब हाओशान अपना सामान बांधकर मून टेंपल की तरफ़ निकल जाता है। उसे इतना ज़्यादा बुरा लग रहा था कि वो गुस्से में अपनी तलवार से एक चट्टान को ही काट डालता है। उस लेटर में ये भी लिखा था कि उसे अपने मॉम डैड के पास तब तक वापस नहीं आना है जब तक वो सेवन गाला का नाइट ना बन जाए। वो पहले ओडन सिटी में जाता है और वहाँ की तबाही देखता है। हर तरफ़ तबाही ही तबाही थी और कई सारे सैनिक सिचुएशन को कंट्रोल करने की कोशिश में लगे थे। हाशन डिसाइड करता है कि वो सभी डेमन्स को मारकर ऐसी तबाही फिर दोबारा नहीं होने देगा। मॉम और डैड मेरा वेट कर रही हैं और मुझे समय व्यर्थ न करते हुए आगे बढ़ना होगा। वहीं हम डेमन लॉर्ड को देखते हैं, जिसके पास उसका सेनापति आया है और सेनापति उसे बताता है कि वुल्फ डेमन गॉड जिंगी के हाथों मारा गया है। डेमन गॉड क्राउन भी बिखर गया है। हालाँकि डेमन वुल्फ के मारे जाने से उन्हें ज़्यादा कुछ लॉस नहीं हुआ है, लेकिन वो जिंग्यू की बढ़ती हुई ताकत से परेशान है। डेमन लॉर्ड सेनापति के पास आकर चिंता न करने को कहता है और कहता है कि तुम्हें इसे छोड़कर मेन काम पर ध्यान देना चाहिए। सेनापति उस मेन काम को भूला नहीं है और वो कहता है कि मुझे अच्छे से याद है कि 6000 साल की प्रोफेसी आ चुकी है, मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा। ऑस्टिन ग्रिफिन के ग्रो होने से पहले मैं उसे ढूंढ लूँगा। हाशन मूनलाइट टेंपल में आने के बाद अपने डैड की Throne Of Seal को देखता है और डिसाइड करता है कि एक दिन उसके पास भी अपना Throne Of Seal होगा। और फिर वहाँ तभी जीनर भी आ जाती है, जो हाउशन को देखकर उसे गले से लगा लेती है और उससे यहाँ आने का कारण पूछती है। हाउशन उसे सारी कहानी बता देता है कि कैसे उसके मॉम और डैड उसे अकेला छोड़कर चले गए हैं। जिनर उसे चिंता ना करने को कहती है और कहती है कि अभी तुम्हारे पास तुम्हारी ये जिनर मौजूद है और अगर तुम्हें कोई भी तंग करने की कोशिश करेगा तो मैं उसे नहीं छोड़ूँगी। वहाँ तभी अंकल नलन आते हैं, जो जिनर को काफ़ी डांटते हैं, क्योंकि वो प्रैक्टिस करने के बजाय इधर उधर डोल रही थी। लेकिन जब वो हाउशन को देखते हैं तो वो भी काफ़ी खुश हो जाते हैं और उसे पूछते हैं कि जो उस दिन वुल्फ डेमन को मारा था, वो तुम्हारे टीचर ने ही मारा था ना? जब हाउशन हाँ कहता है तो वो उससे काफ़ी खुश होकर उससे और भी बहुत कुछ पूछना चाहते हैं, लेकिन सबसे पहले वो आसपास एक शील्ड क्रिएट कर लेते हैं ताकि उनकी बात कोई और ना सुन सके। वो कहते हैं कि डेमन्स इस बार बहुत बड़ा कुछ करने की सोच रहे थे, लेकिन तुम्हारे टीचर ने उनके प्लान पर पानी फेर दिया है और डेमन्स अब डर के मारे पीछे हट गए हैं। अभी अंकल नलन को नहीं पता है कि जिन्यू इसके फादर हैं।
वो उससे पूछते हैं कि क्या मैं तुम्हारे टीचर लॉर्ड जिंगयू को देख सकता हूँ? हाओशन कहता है कि वो जा चुके हैं और फिर वो उन्हें एक लेटर देता है। इस लेटर को पढ़कर अंकल नलन समझ जाते हैं कि हाओशन जिनियो का बेटा है और वो हैरान हो जाते हैं। वो पूछते हैं कि आखिर तुम किसी टेंपल में क्यों आए हो? तुम्हारे पापा दुनिया के सबसे ताकतवर नाइट हैं और वो ही तुम्हें सारी ट्रेनिंग दे सकते हैं। हाओशन कहता है कि डैड ने मुझे यहाँ ये हुआ नाम के टीचर से पढ़ने के लिए भेजा है। ये सुनकर अंकल नलन फिर से हैरान हो जाते हैं और कहते हैं कि ये हुआ से पढ़ने के लिए भेजा है। हाओशन पूछता है कि आखिर ये हुआ को क्या हुआ है जो आप इतना हैरान हो? अंकल नलन कहते हैं कि ये हुआ कोई टीचर नहीं है, बल्कि वो तो एक बुक स्टोर कीपर है और बाकी सभी लोग उसे नाइट शुरा कहते हैं। और फिर अब इसके बाद ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।